नमस्कार, स्वागत है आयोप सिंधी के एक और धमाकेदार लर्निंग वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं हेजिंग के बारे में जी हाँ दोस्तो, F&O ट्रेडिंग में हेजिंग का बहुत बढ़ा रोल है क्योंकि अगर हम हेजिंग करना सीख गए तो हमारा जो लॉस है वो लॉस छोटा होगा और जो प्रॉफिट है वो बढ़ा होगा तो अक्सर हम लोग जो ऑप्सन बायर्स हैं ये हेजिंग के बारे में जादा रिस्थर्च नहीं करते जादा समझते नहीं हैं और नाहीं ज़्यादा यूज करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग हेजिंग करना सिखेंगे। सबसे पहले हेजिंग है क्या इसको समझते हैं। उसके बाद हेजिंग करने का तरीखा समझेंगे। और मैं आप लोगों को पहले आस्वस्त करवा दूँ। कि आप लोग अगर ये सोच रहे हैं कि हेजिंग करने में मुझे एक लाग चाहिए, डू लाग चाहिए या पचास हजार चाहिए, तो मैं आपको कह दूँ कि इतने जरूरत नहीं है। अगर आपके पास 25,000 है, 30,000 है तो भी आप हेजिंग कर सकते हैं। कोई दिक्कत नहीं है, उसका मैं आपको लाइव फुरूप भी दिखाऊँगा। तो पहले आप हेजिंग के बारे में सीख लिजिए, समझ लिजिए कि हेजिंग है क्या। काफी आसान तरीके से समझाऊँगा, तो मेरा आपसे रिक्विस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दिजिएगा, और अपने दोस्तों में सेयर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करके वेल अकन को जरूर से जरूर फ्रेस कर दिजिएगा, तो चलिए आभी शुरू करते हैं, और हेजिंग के बारे में समझते हैं, देखिए हेजिंग जो है, नॉर्मली हेजिंग का मतलब होता है प्रोटक्ट, अब प्रोटक्ट कहलो, इसको इन्सोरेंस कहलो, मतलब जो भी कहलो, इसको टेकनिकल लेंगोईज में हेजिंग कहते हैं, आसान वासा में इसको हम करते हैं, प्रोटक्ट करना, अब देखो, फ्यूचर्स में ट्रेंडिंग कर रहे हो, या ओप्संस में, दोनों में क्या होता और हेजिंग जो है न हमारे अभी options market में futures market में जो हम लोग retail है न retail community के यह लोग नहीं करते हैं नहीं करते हैं सिर्फ 2% लोग कर रहा है बांकि 98% हेजिंग नहीं करता है यूज ही नहीं करता है उनके दिमाग में एक बह्म बैठा हुआ है कि हेजिंग करने का काम जो है वो सिर् FII हो DII हो या कोई भी fund manager जो भी future end में या future end options में trading करता है न वो लगभग 99% हेजिंग का यूज करता है तो हेजिंग का यूज करने का तरीका होना चाहिए समझ होनी चाहिए तो हेजिंग करके अगर आप trade करोगे options में futures में तो आपको profit जो है वो आपको बड़ा करने में मद मिलती है और आपका जो loss है वो छोटा हो जाता है ठीक है तो हेजिंग का मतलब simple है कि हम अपने trade को प्रोटक्ट करें देखो क्या होता है कि futures में अगर आप trading कर रहे हो futures में यहां पे लिका हो है na futures अगर आप futures का मतलब futures में आप तेजी के तरफ हो buy करके आए हो और आपको time bullies भी हो है आप अराम से positional trade bullies के दिमाग से कर रहे हो buy करके चल रहे हो लेकिन आपको लगता है कहीं ना कहीं मन में या market के data के अनुसरा doubt कि market नीचे आ सकता है तो यहां पे अगर आप future में buy किये हो तो ज्यादा तर नॉर्मल जो expert trader क्या करते हैं futures में अनुने buy किया है तो future future में sell नहीं करेंगे क्योंकि फिर तो उनको hedging करने का मतलब ही नहीं रहा न क्योंकि फिर दोनों बराबर का trade हो जाएगा hedging का मतलब होता है कि हम risk को कम करें तो अगर हमारे पास future में हमने buy करके बठा है heavy quantity के साथ तो हम अगर protect करना चाहेंगे तो हम क्या करेंगे हम options में जाएंगे options में और options में अगर market गिरता है तो options में या तो आप put buy कर सकते हो क्योंकि आपने already बहुत सारा पैसा futures में लगा रखा है तो आपके पास अगर fund कम है तो आप options में क्या करोगे put को buy कर सकते हो और लगता है कि नहीं market यहां से गिर सकता है अब मालो कि हम रिलाइंस का futures को buy किये हुए है और रिलाइंस उपर जाने वाला है लेकिन अचानक से रिलाइंस में news आती है और लगता है कि नहीं यहां से 2% गिर सकता है तो हम 2% का जो हमारा futures में जगह बना हुआ है उससे निकलना भी नहीं है क्योंकि हमें तो all time लग रहा है रिलाइंस का क्या करते है एक put option को buy कर लेते हैं hedge के तौर पे put option को buy करके hedge कर लेते हैं कि अगर यहां से 2% गिरेगा भी तो हम जो futures में buy किये हुए ना उससे एकडिट नहीं करेंगे हम बैठे रहेंगे लेकिन हम यहां से options में put को buy कर लेते हैं ताकि क्या होगा कि जो मेरा futures में loss दिख रहा होगा वो मेरा cover हो जाएगा put में profit दिख कर ठीक है इससे फाइदा क्या होता है simple समझो इससे फाइदा यह होता है कि अगर market में reliance गिरा ठीक है 2% गिर गिर गया तो इनका future वाले trade है वो थोरा सा नीचे आएगा हलांकि bullish view और all time bullish view ही है अराम से बैठने का plan ह तो वो exit तो नहीं करेंगे क्योंकि एक बार एगर exit आप कर दिये trade को तो फिर आप ले नहीं पाओगे तो अक्सर जो trader होता है वो जल्दी exit नहीं करता अपने position को hold करता है और hold करने के सबसे ज़्यादा important तरीका है hedge करके अब यहां से अगर doubt आया तो हमने put buy किया अब put buy करने का हमारा simple फायदा आपको पता है कि वो put में profit हो जाएगा अगर गीरा तो नहीं गीरा तो कोई बात नहीं put में वैसे भी मेरा premium कम लगा है futures के compare में मेरा अगर market होहां से बढ़ गया तो हमारा put options है उसमें loss कम होगा और profit मेरा futures में तो ज्यादा होगा क्योंकि high quantity भी है तो यह हमारा तरीका होता है future and options में hedge करने का अब देखो दूसरा तरीका में बताता हूँ यह तो future का हो गया अब बाता हूँ options का कि मानलो option trader है ज्यादातर options trader है back nifty हो या फिर nifty हो future के बारे में बता दिया है कि put को buy करना है अगर आपने future में अगर आपने buy किया है future में sell किया है और आपको लग रहा है कि market उपर जा सकता है तो हम options के call को buy करेंगे चाहाँ index हो या फिर stock हो simple अब और option trader है तो हम option trading में कैसे hedge करेंगे और वह भी 25 से 30 के में ठीक है ध्याँ से समझेगा बहुत knowledgeable video है तो हमें क्या करना है इसमें तुरह सचर्थ होता है आप ऐसा जाओगे और sell कर दोगे तो 25,000 में नहीं होगा ठीक है और 25,000 वालों के लिए मैं आप एक lot में काम कर सकते हो ऐसा नहीं कि 25,000 में multiple lot में आजाओ नहीं 25 से 30,000 में आप एक lot में काम कर सकते हो hedge करके तो अब hedge करना कैसे है मालों back nifty और nifty अभी bullies view चल रहा है अभी March चल रहा है आज 10 March है तो अभी March का मौसम है first week में जिस तरह से market का mood महोल है यह bullies है अब हमारा bullies view है और हमें लग रह जाएगा 48,000 पर चल रहा है 49,000 और निप्टी जो है यह जाएगा लगवक 22,600 पर ठीक है यहां से 100,500 पॉइंट उपर जाएगा हमें यह लग रहा है तो हम क्या करेंगे next week का next week का एक call बाई करके बैठे है ठीक है अगर हम single lot वाले हैं तो single lot बाई करके बैठे हैं दूर का call ठीक है दूर के money का ठीक है यह अगर हम heavy quantity वाले हैं तो heavy quantity में simple लेकर बैठ जाएंगे बैठ मिट्टी में भी और निप्टी में भी यह simple concept है trading का अब देखो market जब चल रहा है हमारा positional view है हमें बड़ा target लेना है तो बड़ा target तो तुरंद नहीं मिलेगा बैसे ज्यादा तर क्या है 10 15 20 रुपया बढ़ा exit कर लेते हैं लेकिन यह तो random trading है इस तरह के trading से profit तो कोई बना नहीं पा रहा है तो हम positional view के बात कर रहे हैं hedge positional view में ही होता है अब हमने एक lot 22600 का target है हमने 22600 का CE को buy किया और that है अब हमें थोड़ा सा लग रहा है कि यार जो market close होने का time तो आ ग होता है तो हमारे हमारे पास एक problem आ जाएगा कि अगर कल gap down अगर हो गया nifty या back nifty तो हमारा already time decay मेरा देना पर रहा है तो premium क्या होगा premium तो already asset down मेरा हो जाएगा और अगर gap down हो गया तो और भी मेरा ज्यादा down तो इसको भरपाई करने के लिए यहां पे hedging को यूज किया जात है एक बंदा क्या करता है कि अगर उसने call को buy किया है तो उसमें positions मानलो की 5 lot है और उसको लग रहा है कि कल gap down होगा तो वो क्या करेगा 22,600 का call है तो 22,400 यानि कि थोड़ा दूर का मतलब otm मानलो क्या करेगा put को buy कर लेगा दो lot 5 lot यह यह दो 2 lot यह buy कर लेगा क्योंकि उनको लग रहा है कि gap down होगा और अगर gap down हुआ तो यह उनका call में थोड़ा सा loss जो होगा क्योंकि put में थोड़ा profit हो जाएगा लेकिन इसमें क्या है problem है हलांकि यह आपको कम पैसा में हो जाएगा 10-12,000 में 20,000 में हो जाएगा लेकिन इसमें profit problem क्या है कि आप अगर market अगर side page open हो 10-20,000 पॉइंट उपर नीचे हो गया open empty तो फिर वहाँ पे आपको call में तो loss होगा ही time decay और put में भी time decay का loss हो जाएगा तो यहाँ पे हम लोग कौन सा formula यूज करते हैं कि अगर हमारे पास मालो एक lot 22,600 का call है next expiry का और पुड़ा mood है कि नहीं हमारा आम से इसको positions बना के रख जाए या थोड़ा और नीचे आ जाए लेकिन इस positions को मैं hold करना चाहता हूं loss भूप नहीं करना है मुझे मैंने एक lot लिया है मानलो की 5000 का तो मुझे 5000 का हम बेट करेंगे अगले expiry तक जब expiry तक बेट करेंगे maximum loss 5000 सहन कर सकते हैं यह सूच कर आप बैठे हो और आप चाह रह तो यहां पर हमारा क्या करता है कि call को sell कर दिया जाता है यानि कि एक call हमने buy वी किया हुआ है और एक call को हमने sell भी किया अब call जो हमने buy किया हुआ है वो तो मानलो 22500 चल रहा है 2600 का या 2500 का add the money call हमने buy किया हुआ है और मेरा target है 2600 2700 का target हम रखे हुए है कि expiry तक जाएगा ज हम इसको product करने के लिए hedge करने के लिए हम एक lot क्या करेंगे call को ही sell करेंगे otm अब यह otm कौन सा होगा मानलो 22600 500 चल रहा है हमने 22600 का call buy किया हुआ है तो हम क्या करेंगे 22800 का यानि 200-300 उपर call sell करेंगे यह अगर आपने मानलो 2600 का मानलो की खड़िदा होगा 100 रुपीज में तो यह आपको मिल जाएगा लगबग 800 का 40 रुपीज में 40 रुपीज में मिलेगा अब हम क्या किया है यहां पर अराम से एक call को sell कर दिया और एक call को मतलब buy करके बैठ गया है अब देखो कल market अगर gap down ऊपन होता है gap down ठीक है तो हमारा जो call का position जो 100 रुपीज का था मानलो की 70 पॉइंट हुआ नीचे 70 पॉइंट में हमारा जो call का premium मानलो 20 रुपीज नीचे आ गया ठीक है लेकिन यह 40 रुपीज का है यह 40 रुपीज का जो हमने sell किया था इसका भी price तो नीचे आया होगा तो यह otm था दूर का तो इसमें थोरा सा कम गिरावट होगी तो यह 40 मार्केट हमारे पास अगर opposite भी open हुआ तो हमें सिर्फ 10 रुपिय का loss दिख रहा होगा ठीक है तो यह हमारा हुआ है अब देखो इस positions को हम carry forward भी कर सकते हैं कब जब हमें लग रहा है कि नहीं मार्केट में एक support पर जाकर ठीक है मार्केट फिर से bounce back लेगा bounce back लेगा तो हम इ करेंगे मार्केट अगर bounce back लेकर और अगर उपर जाता है मानलो मार्केट आया यहां पर यहां पर एक support ले लिया अब support लेने के बाद मार्केट अगर उपर गया तो हमारा क्या होगा कि जो add the money 2600 का जो CE है यह हमारा 20 रुपिया जो loss था यह रिकवर करके मानलो 120-130 पे पहु दूर का price है तो यह अगर मानलो 120 गया 40 का gain किया हमारा add the money call का तो हमारा OTM जो है वो हमें loss कितना करेगा मानलो की 15 रुपिस 15 का loss करेगा क्योंकि यह OTM है तो OTM हमारा gain कम करेगा तो इस हिसाब से आप wait कर सकते हैं कि आप चीजों को पहले अच्छे से सीको समझो experiment करो सीधा trading स profit बनाने के चकर में मत परो क्योंकि इसके चकर में सभी loss ही कर रहे हैं hedge करने का तरीका सीखो पहले आपको buy करना होगा फिर आप sell करोगे तो ही आप 25-30,000 में कर पाऊगे अन्यता नहीं होगा पहले आप sell करने जाओगे फिर आपको margin उतना ही देना होगा जितना पहले सबको लगता है ठीक है तो आपके पास अगर buying positions है उसके बाद आप hedge करने के लिए उसको security करने के लिए आप लेते हो sell करते हो तो आपको एक lot में 25-30,000 में हो जाएगा ठीक है आपको मैं इसके वे उपर वीडियो भी बनाया हूँ लाइब वीडियो भी आप stocks में कैसे हम लोग करत चाते हैं तो आप इस टॉक्स या सैमको में कर सकते हैं लिंक description में दिया हुआ है मिलता हूँ नेक्ट वीडियो में थेंक यू जहिंद